तो आज मैं जो हॉरर मूवी आपके लिए लेकर आया हूँ उसका नाम है The ReZort. कहानी की शुरुआत एक न्यूज़ रिपोर्टिंग से होती है जहाँ एक वर्ल्ड फेमस होटल जिसका नाम The ReZort है, वहाँ एक सिक्योरिटी ब्रीच के बारे में बताया जा रहा था। दरअसल एक प्रोटोकॉल जिसका नाम ब्रिमस्टोन है वो एक्टिवेट हो गया है। इससे हमें पता चलता है कि ये जो प्रेजेंट वाली दुनिया है ये ज़ॉम्बी आउटब्रेक के बाद वाली दुनिया है, जब इंसान ZOMBIES को हराकर अब वापस से शांति से जीने लगे हैं। लेकिन इन सब में दो बिलियन लोगों की मौत हो गई। ब्रिमस्टोन प्रोटोकॉल दस साल पहले यूज हुआ था ताकि ज़ॉम्बी वायरस फैले नहीं और इससे कई लोगों की जान चली गई थी। कुछ ऐसे ही ZOMBIES अभी भी जिंदा हैं जिन्हें आइलैंड में रखा जाता है और उनका शिकार किया जाता है, वो भी मजे के लिए। ये स्पोर्ट ऑर्गेनाइज करती है एक फीमेल ओनर। वहाँ एक एयरपोर्ट भी है और वो कैंप के पास एक फैसिलिटी है। वो एक चैरिटी है जिसका नाम होप फॉर you है। वो चैरिटी रेफ्यूजी की मदद करते हैं। लास्ट में वो रिपोर्टर सवाल उठाती है कि क्या अगर उस बिलियन डॉलर रिजॉर्ट का सिक्योरिटी हैक हो जाए तब क्या होगा, ZOMBIES बाहर आ जाएंगे। और तभी वहाँ फाइटर प्लेन उड़ने लगते हैं। फिर कुछ दिन पहले के फ्लैशबैक में जाते हैं जहाँ ये सब कुछ स्टार्ट हुआ था। मेलानी को देखते हैं जो आउटब्रेक से होने वाले साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम से जूझ रही थी। वो अपने पार्टनर लुइस से पूछती है क्या वो दोनों रिजॉर्ट जा सकते हैं, क्योंकि उसके दोस्त ने बताया कैसे वो फैसिलिटी ने उसे ट्रॉमा को हैंडल करने में मदद किया। अगले दिन वो दोनों रिजॉर्ट जाने के लिए निकल जाते हैं और एक जगह रुकते हैं जहां और भी कई गेस्ट आए होते हैं। वो लाउंज में इंतजार कर रहे थे। दोनों एक छोटे से छेद में से एक रिफ्यूजी लड़की को देखते हैं। मेलानी उसे हेलो करती है लेकिन वो लड़की की माँ उसे लेकर वहां से चली जाती है। उसके बाद होटल का स्टाफ वहां आता है और गेस्ट को बोट के जरिए रिजॉर्ट लेकर जाता है। मेलानी और लुइस के साथ वहां पर दो टीनेजर गेमर्स होते हैं, एक लड़की सेडी और एक आदमी आर्चर। वो सभी एक कमरे में जाकर सेटल होते हैं और उन सभी को ZOMBIES को मारने का ट्रेनिंग दिया जाता है जहां वो गन का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ हमें पता चलता है कि लुइस पहले आर्मी में काम कर चुका है। उस रात जब सारे गेस्ट रिजॉर्ट की ओनर से मिलते हैं तो सेडी वहां से चली जाती है। फिर जैसे ही रिजॉर्ट की ओनर गेस्ट को खुश करने के लिए स्पीच दे रही थी, सेडी चुपके से कंट्रोल रूम में चली जाती है और रिजॉर्ट की ओनर के पीछे एक ज़ॉम्बी को लाया जाता है जिसे उसके लोग पकड़े हुए थे। और स्पीच खत्म होने के बाद सारे गेस्ट ताली बजाने लगते हैं। सेडी रिजॉर्ट के सिस्टम को हैक करती है और कुछ फाइल डाउनलोड कर लेती है, लेकिन उसे नहीं पता था कि जब वो बाहर निकलती है तो आर्चर उसे देख लेता है। दूसरी तरफ जैक बहुत खुश था क्योंकि उसे फाइनली ZOMBIES को मारने का मौका मिल रहा है जो वो हमेशा से करना चाहता था, क्योंकि वो हमेशा ये वीडियो गेम में करता था। अब उसे रियल लाइफ में करने का मौका मिल रहा है। अगले दिन इंजीनियर को अपने सिस्टम में कुछ अजीब देखने को मिलता है, लेकिन वो ये बात ओनर को बताने से झिझकते हैं क्योंकि उनकी नौकरी चली जाएगी। वो ये प्रॉब्लम खुद ही हैंडल करने का सोचते हैं। इस बीच सारे गेस्ट अपने टूर गाइड से मिलते हैं जो उन्हें उनके इवेंट तक लेकर जाएगा जहां वो ZOMBIES का शिकार करेंगे जो फैसिलिटी के बाहर रहते हैं। एक ग्रुप ZOMBIES को मार डालता है बड़े ही आराम से एक चट्टान के ऊपर खड़े होकर। दूसरी तरफ कुछ लोग बंधे हुए ZOMBIES को मार डालते हैं। मेलानी की पूरी ग्रुप बीचों बीच होती है और उनके सामने ZOMBIES का झुंड आ रहा था। लेकिन सेडी बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और लुइस मेलनी से कहता है ZOMBIES पर हमला करने के लिए, लेकिन उसकी भी हिम्मत नहीं हो रही थी और ZOMBIES उसी की तरफ देख रही थी। तभी आर्चर ZOMBIES को मार देता है। आर्चर कभी भी मिस नहीं होता। अब ये सब हो जाने के बाद टूर गाइड उन्हें एक सुरक्षित जगह पर लेकर जाता है जहां टेंट लगे हुए थे, जहां वो आराम कर सकते हैं। जैसे ही वो वहां से निकलते हैं, मेलनी लुइस से बात कर रही होती है अपने डिसीजन के बारे में कि उसे लगता है कि उन्हें इतने सारे पैसे खर्च करके यहाँ रिजॉर्ट में नहीं आना चाहिए था। लेकिन लुइस मेलानी को समझाता है कि एंजॉय करने के लिए, क्योंकि जो होना था सो तो हो गया। इस बीच जैक और उसका दोस्त सेडी को इम्प्रेस करने की कोशिश करता है और बताने लगता है कि कैसे वो ऑनलाइन गेम खेलकर यहाँ रिजॉर्ट में आने का मौका उसने जीता है। एक इंजीनियर को सिस्टम में कुछ बुरा देखने को मिलता है जिसकी कारण सेडी है। अब ना चाहते हुए भी रिजॉर्ट के ओनर को इस बारे में बताया जाता है और तभी सिस्टम अचानक से खराब होने लगता है, जिस वजह से कुछ समय के लिए दिक्कत आ जाती है और जो ZOMBIES बंधे हुए थे वो आज़ाद हो जाते हैं। लेकिन जल्दी इंजीनियर सिचुएशन को संभाल लेते हैं, पर कुछ सेकंड्स के बाद फिर से सिस्टम गड़बड़ होने लगता है और इस बार मामला इंजीनियर के हाथ से निकल जाता है और फैसिलिटी का सिक्योरिटी ऑफलाइन हो जाने के वजह से सारे ZOMBIES आज़ाद हो जाते हैं। अब जो लोग ZOMBIES के बंदे होने पर हंस रहे थे, अब उनकी शामत आने वाली है। अब वो सभी यहाँ से जा नहीं सकते क्योंकि गाड़ी को भी स्टार्ट होने के लिए सिस्टम की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए उन्हें अपनी जान बचाकर भागना पड़ रहा था। और जितने भी ZOMBIES आज़ाद हुए हैं वो सब एक एक कर लोगों को मार रहे थे और गेस्ट को इन्फेक्ट कर रहे थे। कंट्रोल रूम में भी ZOMBIES का झुंड आ जाता है और रिजॉर्ट ओनर देख रही थी, वो भी डर में कि उसके काम करने वाले लोग सब ZOMBIES के डिनर बन जा रहे थे। लेकिन ज़ॉम्बी उसकी तरफ देखती है और डर के मारे ओनर एक कमरे में जाकर छिप जाती है और अपने स्टाफ को मरने के लिए छोड़ देती है। मेलनी सेडी दोनों रात में बाहर बात कर रहे थे क्योंकि उन्हें नींद नहीं आ रही थी और मेलनी बताती है कि कैसे वो ज़ॉम्बी से नफरत करती है। उसके पापा बहुत अच्छे इंसान हुआ करते थे, लेकिन ZOMBIES ने उन्हें मार डाला और वो अब इस रिसोर्ट में आई है जहां वो ZOMBIES का शिकार करना चाहती है। इसके बाद वो ऐसे गेम के बारे में बात करते हैं जहां वो मजे के लिए ZOMBIES को मार सकते हैं। सेडी कहती है कि ये तो बस समय का फेर है, अभी हम ZOMBIES को मार रहे हैं जैसे कि वो कोई मांस का टुकड़ा हो, लेकिन समय बदलते ही जिंदा लोग ही एक दूसरे को मार डालेंगे। तभी उनकी तरफ ZOMBIES का झुंड आने लगता है, इसलिए मेलनी सभी को उठने के लिए कहती है। सेडी ज़ॉम्बी को मारने वाली थी लेकिन हिम्मत नहीं जुटा रही। मेलनी के कहने के बाद भी शुक्र है कि आर्चर वहां आकर एक बार में ही उस ज़ॉम्बी को मार डालता है। फिर सभी वहां पर आ जाते हैं और टूर गाइड बताने लगता है कि ZOMBIES को बाउंड्री के बाहर रखा जाता है ताकि लोग इन्फेक्टेड ना हो। फिर वो आसपास के जगह पर रोशनी करता है तो वहाँ बहुत सारे ZOMBIES दिखाई देते हैं जो उनके तरफ आ रहे थे। वो उन सभी पर फायरिंग करने लगते हैं और सेडी और मेलनी भाग जाते हैं और टेंट में छुप जाते हैं। टूर गाइड मदद बुलाने की कोशिश करता है लेकिन गाड़ी जो कंप्यूटर के कंट्रोल में चलता है वो उन्हें इन्फॉर्म करता है कि ब्रिमस्टोन प्रोटोकॉल एक्टिवेट हो गया है, जिससे पूरा रिजॉर्ट कुछ समय के अंदर ही तबाह हो जाएगा।
इस बीच मेलनी टेंट में जाती है और आर्चर को गन मैगजीन देती है और उसे एक ज़ॉम्बी काटने ही वाला था, लेकिन सेडी उसे बचा लेती है। गाड़ी के ऊपर सभी चढ़ जाते हैं, लेकिन जैक का दोस्त उसे ज़ॉम्बी काट लेता है, इसीलिए उन्हें उस लड़के को मारना पड़ता है। फिर आखिर में वो सभी फायरिंग करना बंद करते हैं क्योंकि उनके आसपास के ज़ॉम्बीज मर चुके थे। अब सुबह हो जाती है और टूर गाइड उन्हें बताता है कि कुछ समय के बाद ही आइलैंड को बम से उड़ा दिया जाएगा और सभी को समुद्र किनारे जाकर इंतजार करना होगा ताकि उन्हें बचा लिया जाए। अब जब गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा, आर्चर उन सभी से कहता है पैदल चलने के लिए। सब जंगल के तरफ बढ़ते हैं तो आर्चर सिग्नल देता है रुकने के लिए और कुछ सेकंड्स के बाद वहाँ ज़ॉम्बीज आ जाते हैं जो जैक को काटने वाला था, लेकिन टूर गाइड उसे मार डालता है। फिर वो आगे बढ़ते हैं और फेंस पर एक गाड़ी को क्रैश हुआ देखते हैं। उसके जरिए वो बाहर निकलते हैं तो वहीं जितने भी लड़के हैं वो सभी ज़ॉम्बीज पर गोली चला रहे थे। तभी एक ज़ॉम्बी मेलानी को पकड़ लेता है, लेकिन सेडी उसे फिर से बचा लेती है। आर्चर पूरी कोशिश कर रहा था सभी ज़ॉम्बीज को मारने की, लेकिन एक ज़ॉम्बी किसी तरह टूर गाइड को काट लेता है। मेलानी उसे शांत करने की कोशिश करती है, लुइस हेड शॉट से उसे मार देता है। फिर सभी पैदल चलने लगते हैं और आर्चर कहने लगता है कि वो रिजॉर्ट आया था क्योंकि वो एक ही चीज में सबसे बेस्ट है और वो है ज़ॉम्बीज को मारना। वो किनारा सामने देख पा रहे थे और आर्चर सेडी को धमकाता है कि वो उसे अकेला छोड़ देगा और उसे सच बताना ही होगा कि पिछले रात सिक्योरिटी रूम में जाकर उसने किया किया और कोई ना ऑप्शन होने के वजह से सेडी कबूल करती है कि वो अनडेड राइट एक्टिविस्ट ग्रुप की मेंबर है और उसे रिजॉर्ट भेजा गया था ताकि वो यहाँ के सिस्टम में कुछ फाइल डाउनलोड कर सके, क्योंकि यहाँ जो कुछ भी हो रहा है वो काफी खतरनाक है और इसे बंद करना जरूरी है। सारे डॉक्यूमेंट एक फ्लैश ड्राइव में है और जब जैक ये सुनता है तो वो सेडी से कहता है कि तुम्हारे साथ धोखा हुआ है, एक्टिविस्ट ग्रुप ने तुम्हारा इस्तेमाल किया और तुम्हारी मदद से उनका काम हो गया, तुमने सिस्टम में एक वायरस अपलोड कर दिया है जिस वजह से अब ये रिजॉर्ट तबाह हो जाएगा। सेडी के हाव भाव से पता चल रहा था कि उसे इस बात का कोई आइडिया ही नहीं था कि उसका इस्तेमाल हुआ है। वो सभी से माफी मांगती है। मेलानी उसकी बात सुनती है लेकिन बाकी सभी उसे गुस्सा है। मेलानी उसे प्रॉमिस करती है कि वो सेडी को मरने नहीं देगी। इसके बाद वो सभी एक उजाड़ जगह में पहुंच जाते हैं जहां ज़ॉम्बीज को बंद करके रखा जाता था, क्योंकि ये किनारे तक जाने के लिए उन्हें इस जगह को पार करना होगा। ज़ॉम्बीज के हमले से बचने के लिए उनका ग्रुप दो भाग में बट जाता है। आर्चर और दो लोग एक तरफ जाते हैं और जैक और सेडी दूसरे तरफ जाते हैं और आर्चर सिग्नल देकर उन्हें कहता है कि कहाँ मिलना है। लेकिन जब जैक और सेडी उस तरफ जाते हैं तो सेडी को एक ज़ॉम्बी काट लेता है। जैक वहां से भागता है लेकिन उसे पता है कि सेडी ज़ॉम्बी बन जाएगी, इसलिए सेडी जैक को फ्लैश ड्राइव दे देती है और खुद को सैक्रिफाइस कर देती है ताकि जैक को भागने में समय मिल पाए। आखिर में वो सभी वहां से निकलकर रिजॉर्ट के अंदर आ जाते हैं और सिक्योरिटी एरिया तक जाने का सोच रहे थे, लेकिन वो जितना अंदर जा रहे थे उन्हें एहसास होता है कि ज़ॉम्बी उनके करीब आ रहे हैं। वो तुरंत दरवाज़ा बंद कर देते हैं, लेकिन ऊपर का छत खुला हुआ था और उसमें से एक ज़ॉम्बी नीचे गिर जाता है और वो जैक को काट लेता है। आर्चर रिस्क नहीं लेना चाहता था और वो जैक को मार देता है। सभी बिल्कुल शांत होकर अंदर जाते हैं और उन्हें रिफ्यूजी कैंप मिलता है।
वहाँ उन्हें पता चलता है कि रिजॉर्ट चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन का बहाना देकर रिफ्यूजी को रिजॉर्ट में लेकर आते हैं और उन्हें ZOMBIES में बदल दिया जाता है ताकि उनका ये ज़ॉम्बी किलिंग वाला बिजनेस कभी बंद ना हो। तभी एक लड़की बाहर आती है जिसे हमने फिल्म के शुरुआत में देखा था टेडी बियर के साथ। वो अब इन्फेक्टेड हो चुकी है। वो एक आवाज़ निकालती है जिससे सारे ZOMBIES बाहर आने लगते हैं और उन तीनों को वहां से भागना पड़ता है। तीनों दरवाज़ा बंद रखने की कोशिश करते हैं और मेलेनी आर्चर की मदद करने के लिए चली जाती है जो दरवाज़ा को संभाल नहीं पा रहा था, और लुइस से कहती है मदद करने के लिए, लेकिन वो ऊपर के रास्ते वहां से भाग जाता है उन्हें अकेला छोड़कर। आर्चर को ये सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता और वो मेलानी से कहता है कि तुम किनारे जाकर अपनी जान बचाओ, और वो खुद को सैक्रिफाइस कर देता है। जो कुछ भी हुआ उसके बाद मेलानी खुद को शांत करती है और ऊपर की तरफ जाती है जहां रेफ्यूजी को किसी मांस के टुकड़े की तरह लटका के रखा गया था। वहां से बाहर निकलकर मेलानी को लुइस मिलता है जिसे काट लिया गया है। मेलानी जाते जाते उसे अपना बंदूक देती है ताकि वो अपनी जान ले सके, क्योंकि वो ज़ॉम्बी नहीं बनना चाहता। मेलानी कंट्रोल रूम जाती है और वहां उसे रिजॉर्ट की ओनर मिलती है जो उसे पकड़ के अपने ऑफिस में लाती है और उसे बताती है यहाँ से भागने का एक रास्ता है। लेकिन मेलानी ओनर के ऊपर बहुत गुस्सा होती है कि उसके वजह से कितने मासूमों की जान गई और उसने ये सब कुछ किया बस पैसों के लिए। फिर दोनों के बीच लड़ाई होने लगती है और तभी कुछ ZOMBIES अंदर घुस आते हैं और ज़ॉम्बी ओनर पर हमला कर देते हैं। मौका देखकर मेलानी भाग निकलती है और वो बाहर आ जाती है। रिजॉर्ट के बाहर वो दौड़ने लगती है, लेकिन उसके पीछे बहुत सारे ZOMBIES पड़ जाते हैं। लेकिन मेलानी भागना जारी रखती है और आखिरकार वो समुद्र में कूद कर अपनी जान बचा लेती है और तभी ब्लास्ट होना शुरू होता है और रिजॉर्ट तबाह हो जाता है। तीन हफ्ते के बाद मेलानी मीडिया को रिजॉर्ट के सीक्रेट के बारे में बता देती है और उसका नाम मीडिया में आ जाने के वजह से देखते हैं कि आर्चर जो भी किसी तरह बच गया वो ये न्यूज़ देख रहा था। मेलानी ने कभी पब्लिक अपीयरेंस नहीं दिया, लेकिन उसने एक स्टेटमेंट जरूर दिया है जिसमें वो कहती है कि इंसानों ने अपना इंसानियत खो दिया जब उन लोगों ने ज़ॉम्बी से अपने दुनिया को बचाया। वो लोगों से ये भी कहती है कि ज़ॉम्बी से उनकी जंग अभी तक खत्म नहीं हुई। तभी फिल्म के अंत में वही रिपोर्टिंग दिखाया जाता है जो शुरुआत में दिखाया जा रहा था और आइलैंड से ZOMBIES किसी तरह अब मेन लैंड में आ गए हैं, मतलब कि इंसान और ZOMBIES के बीच युद्ध तो अब शुरू हुई है। और इसी के साथ The ReZort Movie यहीं पर खत्म हो जाती है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.